पाकिस्तान के प्रधानमंत्री ने कर्नाटक में Congress की सरकार बनाने के लिए कर्नाटक के लोगों का आभार व्यक्त किया है, धन्यवाद दिया है, बधाई दी है। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये दावा बहुत सारे राइट विंग के लोग कर रहे हैं और बाकायदा पाकिस्तान के प्रधानमंत्री के ट्वीट का स्क्रीनशॉट शेयर किया जा रहा है। खुद BJP के वरिष्ठ नेता सुब्रमण्यम स्वामी ने भी इसे शेयर करते हुए पूछा है कि क्या ये सच है, मुझे व्हाट्सएप पर मिला है, क्या है इस पूरे मामले की सच्चाई। बेहद कम शब्दों और आसान भाषा में आपको बताऊंगा प्रमाण के साथ। इसके साथ ही देश के गृह मंत्री Amit Shah ने 2024 के चुनाव को लेकर एक बड़ा दावा कर दिया है, इतना बड़ा जिसकी कल्पना आप आसानी से कर सकते हैं, कम से कम दावे की तो कर ही सकते हैं। लेकिन हाँ, Congress पर उन्होंने जो आरोप लगाया है वो इतना बड़ा आरोप है जिसकी कल्पना कोई भी नहीं कर सकता। ये आरोप ऐसा है कि यकीन मानिए, सुनने के बाद आप अपना कपार पीटे बिना रह नहीं पाएंगे। कर्नाटक चुनाव से पहले वहां एक आग लगी थी, ऐसा माना जा रहा है कि उसने भी BJP को हराने में बड़ा रोल अदा किया था, मगर अब उस आग की लपटें तमिलनाडु भी पहुंच चुकी हैं। इस पर भी बातचीत करेंगे और अंत में बात करेंगे गोदी मीडिया के प्रमुख लपड़झंडिसों में से एक पूछता है भारत। इन्होंने भी एक बार फिर से अपने चरित्र का असली प्रमाण पत्र खुद ही अपने हाथों से सौंप दिया है और बता दिया है कि हम ऐसे ही हैं। इसके साथ ही बात यह भी करेंगे कि अभी जब सत्ता इनके अनुकूल है तभी ये हाल है, इस तरीके से सरेंडर करना पड़ रहा है, तो फिर जब सत्ता प्रतिकूल होगी तब क्या हश्र होगा भाई। हमें तो सोचकर अभी से टेंशन होने लगी है। इन सभी मुद्दों पर विशेष बातचीत शुरू करने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि यदि आप मैं पहली बार देख रहे हैं तो फेसबुक पर हमारे पेज को फॉलो और लाइक कर लीजिए, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करके घंटा बजा दीजिएगा। देश को गोदी मीडिया के जहरीले प्रकोप से बचाने और आम आदमी की आवाज को बुलंद करने में हो सके तो हमारे सहायक बनिए। इस क्यूआर कोड या फिर मोबाइल नंबर का प्रयोग करते हुए हमें आर्थिक रूप से मजबूत करने का प्रयास जरूर करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में गुरुवार को दो और चीता शावकों की मौत हो गई। मौत की वजह अत्यधिक गर्मी होने की संभावना बताई जा रही है। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि अब तक कूनो नेशनल पार्क में कुल छह चीतों, तीन वयस्क और तीन शावकों की मौत हो चुकी है। याद करिए, कुछ महीने पहले जब प्रधानमंत्री ने जन्मदिन के मौके पर कूनो नेशनल पार्क में चीते छोड़े थे तो तमाम भाजपाई नेता और पूरा का पूरा गोदी मीडिया, उनके सारे लपड़झंडिस चिंता ता चीता चीता करने में लग गए थे। हफ्तों तक इस मुद्दे पर कवरेज की गई, अलग अलग तस्वीरें दिखाकर लोगों को उलझाए रखा गया। मगर अब जब चीतों और शावकों की इस कदर मौत हो रही है तब गोदी मीडिया का कैमरा उधर नहीं घूम रहा है। तब खूब प्रचार किया जा रहा था कि पीएम मोदी ने खुद अपने कैमरे से ली खास तस्वीरें। ये घटना भी ठीक वैसे ही है। देश की चैंपियन बेटियां अवार्ड लेकर आती हैं तो मोदी जी फोन करके बुलाते हैं, कहते हैं कि ये सब तो हमारे घर के बच्चे हैं। लेकिन जब उन्हीं बेटियों को प्रधानमंत्री की जरूरत होती है तो महीनों तक धरना देने के बावजूद बेटियों को न्याय दिलाना तो बहुत दूर की बात है, अपने सांसद पर कार्यवाही करना तो बहुत दूर की बात है, अब तक एक ट्वीट तक नहीं कर पाए, मिस कॉल तक नहीं मार पाए। तो कूनो नेशनल पार्क के चीतों और शावकों, बेहतर है कि आत्मनिर्भर बन जाओ, क्योंकि भारत में अब सिर्फ एक बार फोटो खिंचाने का कार्यक्रम होता है। एक बार फोटो शूट होने के बाद इंसानों की भी पूछ नहीं हो रही है। तुम तो वैसे भी जानवर हो। हालांकि इस वक्त की राजनीति ने इंसानों और जानवरों में भेद कर पाना बहुत मुश्किल कर दिया है। वहीं आम आदमी पार्टी के नेता और दिल्ली के पूर्व स्वास्थ्य मंत्री हाल ही में तिहाड़ जेल में बंद सत्येंद्र जैन शौचालय में गिर गए थे। खबर है कि उनकी रीढ़ की हड्डी में चोट आ गई है। चिंताजनक बात यह है कि एक तरफ आम आदमी पार्टी के ये नेता ऐसी हालत में पहुँच गए हैं। बताया जा रहा है कि 35 किलो वज़न कम हो गया है, मात्र हड्डियों का ढांचा बने हुए हैं। हालाँकि आज ही खबर आई है कि सुप्रीम कोर्ट ने सत्येंद्र जैन को स्वास्थ्य कारणों की वजह से अंतरिम जमानत दे दी है। हाल ही में आपने तस्वीरें देखी थी कि किस तरह से दिल्ली के पूर्व उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया को पुलिस वाले ऑन कैमरा धक्का मारते हुए लेके जा रहे थे। सोच कर देखिए, यदि कैमरे के सामने इस तरीके से बर्ताव किया जा रहा है विपक्ष के नेताओं को लेकर, तो फिर कैमरे के पीछे क्या क्या हो सकता है। हालाँकि मैंने पहले ही कह दिया है कि आज की राजनीति में पहचानना मुश्किल हो गया है कि जानवर कौन है और इंसान कौन है। अब दवायर की इस खबर को जरा ध्यान से देखिए। कर्नाटक चुनाव से पहले अमूल और नंदिनी को लेकर जबरदस्त विवाद पैदा हुआ था। कर्नाटक में लोगों ने अपना स्थानीय ब्रांड नंदिनी के समर्थन में आवाज उठाई। अब ऐसा ही मामला तमिलनाडु से भी सामने आ रहा है। यहां पर खुद वहां के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने गृहमंत्री और सहकारिता मंत्री Amit Shah को पत्र लिखकर कहा है कि अमूल को तत्काल प्रभाव से तमिलनाडु में दूध की खरीद बंद करने का निर्देश दिया जाए। स्टालिन ने कहा है कि हाल ही में राज्य सरकार को पता चला है कि अमूल ने कृष्णागिरी जिले में चिलिंग सेंटर और प्रसंस्करण संयंत्र स्थापित करने के लिए अपने मल्टी स्टेट सहकारी लाइसेंस का उपयोग किया है, जबकि भारत में यह नियम रहा है कि सरकारी समितियों को एक दूसरे के मिल्क फेड क्षेत्र का उल्लंघन किए बिना फलने फूलने दिया जाएगा। यानी कि एम के स्टालिन ने नियमों के उल्लंघन का आरोप अमूल पर लगाया है। कहा गया है कि इस तरह एक दूसरे की खरीद में हस्तक्षेप श्वेत क्रांति की भावना के खिलाफ है। एम के स्टालिन ने कहा है कि अमूल आविन, जो कि तमिलनाडु का है, उसके मिल्क फेड क्षेत्र का उल्लंघन कर रहा है। बहुत सारे राइट विंग विचारधारा के लोग और ज्यादातर BJP के समर्थकों ने एक स्क्रीनशॉट शेयर करते हुए यह दावा किया है कि पाकिस्तान के प्रधानमंत्री ने कर्नाटक में Congress की सरकार चुनने के लिए कर्नाटक का आभार व्यक्त किया है। आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं कितने सारे लोगों ने इसे शेयर किया है और अपने अपने तरीके से इसका विस्तार भी दिया है। किसी राकेश कृष्ण सिम्हा ने लिखा है कि इस्लाम, पाकिस्तान, Congress पार्टी, गांधी राजवंश। ये ट्वीट जो कि उर्दू में लिखा हुआ है, इसका हिंदी अनुवाद होता है कि मैं Congress को चुनने के लिए कर्नाटक के लोगों को दिल से धन्यवाद देता हूं। मुझे उम्मीद है कि Congress हमारे एसडीपीआई के साथ भारत में इस्लाम को मजबूत करने और कर्नाटक की संप्रभुता के लिए काम करेगी। इस ट्वीट को शेयर करते हुए भाजपा के वरिष्ठ नेता सुब्रमण्यम स्वामी ने भी लिखा है कि क्या ये सही है, मुझे व्हाट्सएप पर मिला है, मगर जब ऑल्ट न्यूज ने इसकी जांच की तो पाया कि यह पूरी तरह से फर्जी है। लेकिन इस ट्वीट में लिखी गई बातों को जरा ध्यान से समझिए, जिसके माध्यम से ये झूठ फैलाने की कोशिश की जा रही है कि Congress की जीत से पाकिस्तान खुश होता है, Congress की जीत से इस्लाम को बढ़ावा मिलेगा। और अंत में जो बात लिखी है उसको जरा ध्यान दीजिएगा। लिखा है कि Congress पार्टी कर्नाटक की संप्रभुता के लिए काम करेगी। याद करिए, कर्नाटक चुनाव के दौरान पीएम मोदी ने कहा था कि Congress पार्टी कर्नाटक को भारत से अलग करना चाहती है और संप्रभु बनाना चाहती है। यानी कि कहीं ना कहीं ये सारी झूठी बातें प्रधानमंत्री की बातों से मेलजोल रखती हैं। अब आप आसानी से समझ गए होंगे कि झूठ की फैक्ट्री कहां से कच्चा माल उठा रही है और कहां पर उसको पका के ठेल रही है जनता के बीच। ऑल्ट न्यूज ने अपनी जांच में पाया कि 13 मई को पाकिस्तान के प्रधानमंत्री ने मात्र तीन ट्वीट किए और उनमें से कोई भी ट्वीट ये नहीं है जो शेयर किया जा रहा है। और यह भी पता चला कि यह ट्वीट असल में एक सटायर पेज द्वारा शेयर किया गया है जो कि फर्जी है। अब बात कर लेते हैं गृह मंत्री Amit Shah की और उसके बाद बात करेंगे अर्नब गोस्वामी की। किसी कार्यक्रम में बोलते हुए गृहमंत्री Amit Shah ने कहा है कि 2024 में नरेंद्र मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री बनेंगे और 300 से अधिक सीटें भारतीय जनता पार्टी जीत कर आएगी। इतना ही नहीं, उन्होंने यह तक दावा कर दिया है कि Congress अभी लोकसभा में जितनी सीटों पर है वो भी बचा नहीं पाएगी। वैसे समझने वाली बात यह है कि हाल ही में कर्नाटक में जो चुनाव हुए थे उसे लेकर भी गृहमंत्री Amit Shah ने कहा था कि हम 128 सीटें जीतने वाले हैं और यह दावा चुनाव से कुछ दिन पहले ही किया गया था, जबकि लोकसभा चुनाव में अभी एक साल का टाइम है। और यह भी कहा था गृहमंत्री Amit Shah ने कि Congress की हालत कर्नाटक में बहुत खराब हो जाएगी, मगर हो गया उल्टा। जितनी सीटें BJP को मिलनी चाहिए थी Amit Shah के अनुसार उससे ज्यादा सीटें Congress वाले ले गए और BJP उनमें से आधे में ही सिमट कर रह गई। हालांकि ये पहली बार नहीं है जब Amit Shah के दावे पूरी तरह से फर्जी निकले, झूठे निकले, फेल हो गए। 24 की बात तो अभी बहुत दूर है, अब तक दर्जनों इस तरह के दावे खोखले पाए गए हैं। बात दिल्ली की कर लीजिए, पश्चिम बंगाल की कर लीजिए, हिमाचल प्रदेश की कर लीजिए या फिर किसी और राज्य की कर लीजिए, ऐसे बहुत सारे हैं, कितने गिनवाए जाए। मगर जो बेहद महत्वपूर्ण बात गृहमंत्री Amit Shah ने कही है वो ये है कि Congress प्रधानमंत्री को संसद में बोलने की अनुमति नहीं देती है। क्या आप इस बात की कल्पना भी कर सकते हैं? लोकसभा में जहां पर BJP के 300 से अधिक सांसद हैं और Congress को विपक्ष का दर्जा भी हासिल नहीं है गृहमंत्री के अनुसार, इसके बावजूद Congress वाले प्रधानमंत्री को बोलने नहीं देते हैं। जबकि पिछले दिनों लगातार इस तरह के आरोप सामने आए कि विपक्ष के नेताओं का माइक ऑफ कर दिया जाता है, उनके बयान संसद की कार्रवाई से हटा दिए जाते हैं। राहुल गांधी ने तो कई बार उदाहरण देकर दिखाया भी कि किस तरह से संसद में माइक ऑफ कर दिया जाता है। हाल ही में संसद टीवी का ऑडियो भी ऑफ कर दिया गया था, यह भी आरोप लगा और इसके प्रमाण भी दिखाई देते हैं। मगर इन सब के बावजूद गृह मंत्री जी कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री जी को संसद में बोलने नहीं दिया जाता है। वैसे यदि संसद में बोलने नहीं दिया जाता है तो प्रधानमंत्री के पास तमाम सारे उपाय हैं अपनी बात जनता के बीच रखने के लिए। हाल ही में मन की बात के कार्यक्रम का 100 एपिसोड पूरा हुआ है। ऐसी कौन सी बात है जो वो जनता के बीच नहीं रख पा रहे थे मन की बात में? ऑस्ट्रेलिया से भाषण देकर वापस आते हैं तो जहाज से उतरते ही तुरंत फिर भाषण देते हैं। गोदी मीडिया 24 घंटे यही इंतजार करता है कि साहब एक शब्द बोलें तो हम उसमें 100 जोड़कर 24 घंटा दिखाते रहें, मगर फिर भी गृहमंत्री जी Congress पर आरोप लगा रहे हैं कि सदन में बोलने नहीं देती है। गृहमंत्री ने यह भी कहा कि प्रधानमंत्री को लोगों ने बोलने का जनादेश दिया है, प्रधानमंत्री का सम्मान नहीं करना लोगों के जनादेश का अपमान करने जैसा है। सवाल यह है कि यदि पीएम मोदी को जनादेश मिला है बोलने का, तो विपक्ष के नेताओं को क्या चुप रहने का जनादेश मिला है? वे भी तो जनता के वोट से ही आए हैं, उन्हें भी जनता ने ही चुनकर भेजा है। तो विपक्षी नेताओं का माइक ऑफ कर देना क्या यह जनता के जनादेश का अपमान नहीं है? सदन में बिना चर्चा के लाखों करोड़ का बजट पास कर देना क्या यह जनादेश का अपमान नहीं है? कायदे से यदि देखा जाए तो भारतीय जनता पार्टी को 2019 में सैंतीस फीसदी लोगों ने जनादेश दिया था, जबकि विपक्ष को तिरसठ प्रतिशत लोगों ने जनादेश दिया। तो विपक्ष का अपमान करके भारतीय जनता पार्टी की सरकार क्या देश की जनता का और जनादेश का अपमान नहीं कर रही है? नई संसद के उद्घाटन को लेकर लगभग 20 विपक्षी दलों ने बॉयकॉट कर दिया है, यह कहते हुए कि उद्घाटन राष्ट्रपति के हाथों होना चाहिए। इतने बड़े ऐतिहासिक कार्यक्रम में राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति को न्योता तक नहीं देना, क्या यह पूरे देश का अपमान नहीं है? बहरहाल अब बात कर लेते हैं अर्नब गोस्वामी की। 2016 के एक पुराने मामले में अर्नब गोस्वामी और अन्य के खिलाफ अवमानना की याचिका दायर की गई थी। उस मामले में कोर्ट के आदेश के बावजूद टेरी के पूर्व executive vice chairman R K Pachauri के खिलाफ मीडिया रिपोर्टिंग की गई थी। इसी मामले में अर्नब गोस्वामी ने कोर्ट में लिखित और बिना शर्त के माफी मांगी है और लिखा है कि मैं माननीय अदालत से माफी मांगता हूं और अनुरोध करता हूं कि माननीय अदालत माफी स्वीकार करने और मेरे खिलाफ तत्काल कार्रवाई को बंद करने की कृपा करें। आगे यह भी लिखा है कि अर्नब गोस्वामी कानून का पालन करने वाले हैं और देश के सम्मानित नागरिक हैं। वो दिल्ली हाईकोर्ट समेत सभी अदालतों को उच्च सम्मान देते हैं। अब इन लपटझंडिशों से कौन पूछेगा कि जब आए दिन देश के अलग अलग न्यायालय कह रहे हैं कि हेट स्पीच बंद होना चाहिए, झूठी खबरों का प्रसार बंद होना चाहिए, तब काहे गला फाड़ फाड़ कर झूठी खबरें और नफरती बातें फैलाते हो? देश के सामने झूठ क्यों परोसते हो, क्यों नफरत फैलाते हो? बताओ, पूछता है भारत। मगर सोचने वाली बात यह है कि जब अभी यह हाल है, यानी कि सत्ता अनुकूल है, तब यह हाल है, बिना शर्त माफी मांगनी पड़ रही है, तो फिर उस वक्त क्या होगा जब वो साहिब मसनद नहीं होंगे? इसका जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।